Hello students, welcome to Unique Classes of RightWay. और आज बच्चे चैप्टर वन की ये लास्ट क्लास है, क्लास नंबर टेन, जिसमें हम लोग थियोरी करेंगे चैप्टर वन पॉइंट वन का। इसमें काफ़ी कुछ थियोरी है, सैम्पल पॉपुलेशन टर्म्स आपको जानना ज़रूरी है क्योंकि उन सब का यूज़ अब चैप्टर टू चैप्टर थ्री से स्टार्ट हो जाएगा और फिर इकोनोमेट्रिक्स तक चलेगा। माइक्रो मैक्रो में भी इवन सैम्पल पॉपुलेशन ऐसे ऐसे टर्म्स सब आते रहेंगे, तो आपको क्लियर होना चाहिए कि ये सब क्या है। तो बच्चे इसमें सेक्शन वन पॉइंट वन में ना थियोरी है, तो मैंने पीडीएफ ऑलरेडी बना लिया है ताकि वो लिखने में हमारा टाइम बर्बाद ना हो। तो हम लोग चलते हैं उसी पीडीएफ पे और वहाँ से हम लोग फिर पढ़ेंगे। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा वेबसाइट से चैप्टर वन के पीडीएफ में, तो आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो वन पॉइंट वन में बच्चे हमें पढ़ना है sample, population, sample and process के बारे में। कितने तरीके से हम लोग सैम्पल और प्रोपोर्शन को पढ़ेंगे। यहाँ देखो बच्चे, सबसे पहले पॉपुलेशन क्या होता है। मान लो कि अगर मुझे दिल्ली में फैक्ट्री लगानी है और दिल्ली में ही माल बेचना है, दिल्ली से बाहर नहीं जाना, तो मेरे लिए पॉपुलेशन हो जाएगा पूरा दिल्ली का इंटायर इंडिविजुअल्स। अब सैंपल पूरे दिल्ली के लोगों से, हर लोगों से बातचीत करके उनका टेस्ट पता लगा करके फिर हम अपना प्रोडक्ट बनाएं, ऐसा पॉसिबल नहीं है, इसमें सालों साल लग जाएँगे। तो हमने छोटे छोटे सैंपल बना लिए, नॉर्थ दिल्ली से दस लोगों का इंटरव्यू ले लिया, साउथ दिल्ली से, ईस्ट दिल्ली से, वेस्ट दिल्ली से, दिल्ली से। उसी बेसिस पे हमने एक रिजल्ट अपना बना लिया और हम लोग अपने फैक्ट्री का काम शुरू कर देंगे। छोटे छोटे यूनिट्स जो होते हैं पॉपुलेशन के, जिनको हम कंसीडर करते हैं कि ये भी यूनिट ऑफ पॉपुलेशन ही है, दैट इज कॉल्ड सैंपल। अब सैम्पलिंग क्यों करते हैं? क्योंकि पॉपुलेशन बहुत बड़ा होता है, पूरे पॉपुलेशन को कवर करना हमारे बस की बात नहीं होती, टाइम भी ज़्यादा लगेगा, मनी भी ज़्यादा लगेगा, उतना हमारे पास रिसोर्सेज नहीं होता है, इसलिए हम लोग सैम्पल के बेसिस पे ही अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर देते हैं। मान लो मैंने आपको बोला डीयू के बच्चों की एवरेज हाइट निकालो, अब आप कहोगे मैम इसमें तो लग जाएगा महीना टाइम लग जाएगा, सारे बच्चे आएँगे नहीं आएँगे, कोई बच्चा घर गया हुआ है, कुछ ना कुछ गड़बड़ होना ही होना है, सारे बच्चे बिल्कुल प्रेजेंट हो ऐसा बहुत कम चांस है। तो आपने एक सैंपल ले लिया, जब सारे बच्चों को नहीं कवर किया तो that will be considered a sample. उसका एवरेज हाइट निकाल लिया और कह दिया कि मैम लगभग यही आएगा डीयू के बच्चों का एवरेज हाइट, थोड़ा इससे ऊपर थोड़ा इससे नीचे। अब थोड़ा इससे ऊपर थोड़ा इससे नीचे, अभी तो आसानी से बोल दिया, लेकिन ये सारा कुछ सेमेस्टर टू में पढ़ना है स्टैट्स में। भाई कितना ऊपर और कितना नीचे, ये भी निकालना हम लोग सीखेंगे सेमेस्टर टू में। तो अभी सिर्फ सैंपल से एक आइडिया लगाएँगे कि सैंपल का एवरेज इतना है तो पॉपुलेशन का भी इतना ही हो। तो पॉपुलेशन आप समझ गए हो, इंटायर यूनिट जिसको हमें कवर करना है, जिसको हम सोच रहे हैं। पॉपुलेशन कभी दिल्ली का पॉपुलेशन हो सकता है, या कभी हमारा स्टेट का हो सकता है, कभी कंट्री का हो सकता है, कभी वर्ल्ड भी हो सकता है, ठीक है। तो population is the aggregate of objects.
Items and observations which may be related to living or non-living under study in any statistical investigation. जितना बड़ा एरिया को आपको कंसिडर करना है all will be considered as a population. नीचे में देखना, for for national per capita income population क्या हो जाएगा, किसी कंट्री का पॉपुलेशन माना जाएगा। भाई नेशनल पर कैपिटा इनकम निकालना है, स्टेट का तो नहीं निकालना है, नेशनल निकालना है तो पूरे कंट्री के लोगों का लेना पड़ेगा, तो population will be country. For city expenditure habit, अब पॉपुलेशन क्या हो जाएगा, सिटी हो जाएगा, कि सिटी का हाउस होल्ड का खर्चा निकालना है। Average height of students in DU, तो पॉपुलेशन क्या हो जाएगा, डीयू के बच्चे हो जाएँगे। तो पॉपुलेशन वेरी करता है कि आपको ऑब्जेक्ट कहाँ से कहाँ तक लेना है। So population depends upon need and nature of investigation. भाई हमारी नीड क्या है, जैसे डीयू के बच्चों का निकालना था तो डीयू ही पॉपुलेशन हो गया, नेशनल का निकालना है तो पूरा कंट्री हो गया। तो नीड क्या है और किस टाइप का इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है हमारा क्या बताओ, पॉपुलेशन। नेक्स्ट है हाइपो पॉपुलेशन यूनिवर्स, जिसको हम लोग यूनिवर्स भी बोलते हैं, उसके कितने टाइप्स होते हैं, तो उसके चार टाइप हैं बताए गए हैं बच्चे। Finite population, infinite population, existent population, hypothetical population. नाम से ही क्लियर है, फाइनाइट पॉपुलेशन मतलब जिसको आप काउंट कर सको, फाइनाइट पॉपुलेशन कहलाएगा। इनफाइनाइट पॉपुलेशन जिसको आप काउंट ना कर सको। एग्जिस्टेंट पॉपुलेशन मतलब कंक्रीट ऑब्जेक्ट जो एग्जिस्ट कर रहा है, आपको सोचना नहीं है, इमेजिनेशन में नहीं जाना, you know what it is. लेकिन हाइपोथेटिकल में जो आया नहीं है, जो भविष्य में आने वाला है या आ सकता है, उसके बारे में हम लोग बात कर रहे होते हैं। डिटेल में देखते हैं। फाइनाइट नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स होगा किसमें, फाइनाइट पॉपुलेशन में, जैसे स्टूडेंट्स इन अ कॉलेज। एक कॉलेज में बच्चे फाइनाइट स्टूडेंट्स होते हैं, सबका एडमिट कार्ड बनता है, सबका रोल नंबर होता है, सबका फी इनरोलमेंट सब कुछ होता है, फाइनाइट है तभी। पॉपुलेशन ऑफ अ सिटी, ये भी फाइनाइट ही होगा। नेक्स्ट है infinite population, infinite objects और large enough to appear infinite, या तो इनफाइनाइट हो, नहीं तो इतना बड़ा हो जिसको हम लोग इनफाइनाइट मान लेते हैं। जैसे पूरे कंट्री के पॉपुलेशन का कोई सर्वे करना हो तो वो हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, कुछ ना कुछ मिसिंग हो ही जाएगा। तो टेम्परेचर एट वेरियस थर्मोस्फेयर, अब अलग-अलग थर्मोस्फेयर पे टेम्परेचर आप कितना मेजर कर लोगे, 21 मेजर करोगे तो 22 डिग्री भी होता है, 22 डिग्री मेजर करोगे तो 22.1 डिग्री भी होता है, 22.14 डिग्री भी होता है। ऐसे तो इनफाइनाइट टेम्परेचर्स हो जाएँगे। स्टार्स इन द स्काई, तो ये सब इनफाइनाइट पॉपुलेशन के अंदर में आ गया। एग्जिस्टेंट पॉपुलेशन में बच्चे कंक्रीट ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं, जिसको हम बता सकते हैं कि what it is exactly, that is called existent population. जैसे books in a library, scooters in Delhi, aeroplane in IAF. अगर आपको लाइब्रेरी के बुक्स का चाहिए तो इन्वेंट्री में जाओगे तो आपको सारे बुक्स का इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि इस लाइब्रेरी में कौन-कौन से बुक हैं।
स्कूटर्स इन दिल्ली का अगर चाहोगे तो लाइसेंस ऑफिस से पता लग जाएगा, क्योंकि सबको लाइसेंस जनरेट करके दिया गया है, वही स्कूटर्स दिल्ली की सड़कों पे चल रही हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि दिल्ली में कितने स्कूटर्स हैं। Aeroplane in I F, Indian air force में कितने एरोप्लेन हैं, इसको भी आप काउंट कर सकते हो। कौन कौन से हैं एग्जिस्ट कर रहे हैं, हाइपोथेटिकल नहीं कि भाई होगा अगले साल इतना बन जाएगा, उसको नहीं काउंट करना, कितने हैं, that is called existent population. और हाइपोथेटिकल में नेक्स्ट में है जैसे थ्रो ऑफ अ डाई और a coin infinite number of times. अब देखो ना हम कभी infinite number of times throw करेंगे ना हमारे पास सैंपल स्पेस आएगा, लेकिन फिर भी हम एज्यूम कर लेते हैं ना, that is called hypothetical population. समझ में आ गई बात? नेक्स्ट है सेंसस मेथड। ये सेंसस मेथड क्या है, आप देखते होंगे कि जब भी कोई इलेक्शन होने वाला होता है तो 10 साल में एक बार ना सेंसस रिपोर्ट होता है। आपके घर पे कोई गवर्नमेंट स्कूल के टीचर जनरली ज़्यादातर आते हैं, क्योंकि प्राइवेट में मैनेज करना मुश्किल होगा सेंसस के लिए, फिर उनको अलग से टी ए डी ए डो का काफ़ी खर्चा हो जाएगा। गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स का क्या होता है कि पूरे इंडिया में, पूरे इंडिया में बहुत सारे मतलब गवर्नमेंट स्कूल हैं और हर डिस्ट्रिक्ट में, हर शहर में, हर गांव में गवर्नमेंट स्कूल है। गवर्नमेंट स्कूल के टीचर का लोकेलिटी भी वहीं पे है, वो स्टैब्लिश्ड है, उनका अपना घर है, सब कुछ है। वो भी खर्चा चलाने के लिए गवर्नमेंट ही उनको सैलरी दे रही है। अब गवर्नमेंट का अगर एक काम होगा सेंसस रिपोर्ट तैयार करवाना घर घर जा करके, वो अपने ही एम्प्लॉय को तैयार कर लेगी। उससे क्या होगा कि उनको रहने खाने का खर्चा नहीं देना पड़ेगा, थोड़ा बहुत इंसेंटिव दिए वर्किंग आवर्स में जा करके वो सेंसस रिपोर्ट तैयार करके लेते आएंगे। सेंसस रिपोर्ट में हर बंदे का कौन कौन सा इन्फॉर्मेशन डालते हैं, head of the family, address, कितने बच्चे हैं, सबका एजुकेशन लेवल भी डालते हैं, एजुकेटेड है या नहीं है, कहाँ तक पढ़ा लिखा है, ग्रेजुएट है, ट्वेल्थ पास है, मास्टर्स किया हुआ है, अपना बिजनेस करता है, सरकारी जॉब है, बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, सारा कुछ इन्फॉर्मेशन वो कर लेते हैं। क्योंकि जब एक बार आपके घर पे वो गवर्नमेंट ऑफिशियल आया है सेंसस रिपोर्ट तैयार करने के लिए, आठ दस पेज का फॉर्म होता है, वो पूरा फॉर्म भरवाता है आपसे, टाइम अच्छा खासा लगता है, इसलिए दस साल में एक बार बनता है ये, हर दस साल पे रिन्यू होता है सेंसस रिपोर्ट। तो सेंसस रिपोर्ट जब एक बार गवर्नमेंट ऑफिशियल आया ही है तो वो सारा इन्फॉर्मेशन लेता जाएगा, आपके घर में कितने मेंबर हैं, कौन से कास्ट के हो, आपका गांव कहाँ है, आपका नेटिव विलेज कहाँ है, आपकी प्रॉपर्टी कितनी है, क्या है कमाई का जरिया, प्राइवेट है, गवर्नमेंट है, क्या बिजनेस करते हो, सारा कुछ होगा उसमें, ठीक है, सारा कुछ होगा उसमें। तो सेंसस रिपोर्ट से ही तो गवर्नमेंट इतना सब कुछ निकालता ना, हमारे देश में इतने हिंदू हैं, हमारे देश में इतने युवा जो हैं बेरोजगार हैं, हमारे देश में इतने युवा बिजनेस नया स्टार्टअप कर रहे हैं, सारा कुछ वहीं से उन्हें पता लग जाता है, कितने लोग अनएडुकेटेड हैं, सारा कुछ। तो सेंसस मेथड जो है उसी के बारे में अब हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं, मैंने बता तो दिया।
When desired information is available for all objects in the population, it is called census. अगर पॉपुलेशन के हर ऑब्जेक्ट के लिए इंफॉर्मेशन है तो that will be called census. Actually census is impractical, कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि मान लो आप अभी आ, आपके, आप गुजरात से बिलोंग करते हो, गुजरात में आपके घर पे सेंसस आया, उसने रिपोर्ट में क्या लिखा कि बच्चे जो है इनके दिल्ली में पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो गुजरात में भी मेंशन हो गया आपका नाम, और जो दिल्ली में सेंसस वाले आएँगे वो आपसे पूछेंगे तो आप अपने बारे में बताओगे तो आपका नाम दिल्ली वाले में भी मेंशन होगा, ना कुछ गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। या गुजरात में जब मेंशन किए होंगे तो आप गुजरात से बाहर आ चुके हो दिल्ली में, तो आपका नेम तो गुजरात वाले लिस्ट में है, दिल्ली वाले में नहीं आ पाया। तो गुजरात के स्टेट का पॉपुलेशन तो आपने बढ़ा दिया, दिल्ली का कम कर दिया, जबकि एक्चुअली आप दिल्ली में हो। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि सेंसस में प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, फिर भी और हमारे पास रास्ता क्या है, होप क्या है, उसी पे हम विश्वास करते हैं, मान लेते हैं कि ये इतना सही, हंड्रेड परसेंट तो नहीं होता लेकिन बहुत हद तक हो जाता है। तो एक्चुअली सेंसस इज इम्प्रैक्टिकल और infeasible due to constraint of time, money and other scarce resources. सारे रिसोर्सेज की कमी होती है, इतने वाइड लेवल पे पूरे कंट्री के हर बंदे का इंफॉर्मेशन रखना, हर परिवार का इंफॉर्मेशन रखना, ये सेंसस के लिए बड़ी मुश्किल काम है। It is also called complete enumeration. Complete enumeration means सारे डेटा को टच किया जाता है। We resort to hundred percent inspection of the population and enumerate each and every unit of the population. Her unit के बारे में इंफॉर्मेशन होता है। It is more accurate and provide exact information compared to sample. अब सैंपल में क्या होता है, मान लो हर स्टेट के दस दस बंदों से इंटरव्यू ले लिया और अपना एक रिजल्ट निकाल दिया, तो वो, वो ट्रू इंडिया को रिफ्लेक्ट नहीं करेगा। कि हो सकता है आपने जिन दस लोगों से बातचीत की, आप बहुत पढ़े लिखे हो, तो आपकी रिच जो है पढ़े लिखे सोसाइटी के सोसाइटी में ही है, अच्छे खासे कमाने वाले लोगों के साथ है, तो आप वैसा व्यू बना रहे हो इंडिया का, जबकि आप मिडिल क्लास, आप लोअर पुअर पीपल, इन सब के पास आप नहीं गए हो, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट का बारे में आपको कुछ नहीं पता, आपको गरीब लोगों को क्या मिलता है ये सब आपको कुछ नहीं पता है, क्या स्कूल का लेवल है गवर्नमेंट, आपको ये सब कुछ नहीं पता है। तो you are not reflecting the true India by doing sampling. तो उसके लिए आपको सेंसस ही करना पड़ेगा। इसलिए सेंसस को हम ज़्यादा अच्छा मानते हैं किससे, सैंपल से। It affords more extensive and detailed study, lot of time, money and manpower and administrative personnel. Administrative personnel मतलब सबसे नीचे लेवल पे गवर्नमेंट टीचर होते हैं, इसके ऊपर कुछ गवर्नमेंट ऑफिशियल होते हैं, सारा डेटा को कलेक्ट करते हैं, फिर स्टेट पे कुछ हायर पोजीशंस वाले होते हैं, सेंट्रल में डेटा जाता है, सब जगह डेटा कवर होते होते गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के पास जाता है।
So adopted only by government or big organization who have vast resources at their disposal. ये कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं करा सकती सेंसस, क्योंकि इतने लार्ज नंबर पे मैन पावर कहाँ से लाएँगे? अगर मैनेज कर भी लिया मैन पावर तो उतना पैसा कहाँ से लाएँगे सबको देने के लिए, रहने खाने और फिर डेटा इकट्ठा करने के लिए, डेटा एंट्री के लिए नहीं कर पाते। इसलिए गवर्नमेंट के हाथ में ही होता है, क्योंकि गवर्नमेंट के पास अनलिमिटेड फंडिंग होता है, गवर्नमेंट ही ऐसा काम करा सकती है, या फिर वेरी बिग ऑर्गेनाइजेशन जो अच्छा खासा पैसा गवर्नमेंट से ले ले। Example, government of India conducts census every 10 years and collects information not only about the population but also obtains data relating to age, जो मैंने आपको कहा था, marital status, occupation, religion, education, employment, income, property, etcetera. उसी सेंसस में वो हर चीज़ का पता लगा लेते हैं, क्योंकि बार बार सेंसस करना पॉसिबल नहीं है, एक ही बार करो, सारा इन्फॉर्मेशन इकट्ठा कर लो। It is advisable to do census if manufacturing, ठीक है, आपको कहा जाता है कि आप सेंसस करो if and the lot size is small. अच्छा, अगर आपका साइज छोटा है, जैसे स्टीफेंस कॉलेज की बात कर लें, स्टीफेंस कॉलेज के बच्चों का अगर वोटिंग पोल अगर कराना हो कि वो किसको वोट दे रहे हैं, अच्छा है कि आप सैम्पलिंग कर लो, पॉपुलेशन कर लो, सैम्पलिंग क्यों करोगे? सारे स्टीफेंस के बच्चों को एक दिन बुलाना या उनका व्यू जानना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, एक हफ्ते का काम है, तैयार हो जाएगा रिपोर्ट। तो अगर आपका साइज छोटा है तो आप पॉपुलेशन ही करो, सैम्पलिंग मत करो। The incoming lot quality is poor और अननोन। अगर इनकमिंग लॉट क्वालिटी अगर आपको पता नहीं है कि क्या है या पुअर क्वालिटी का है, तब तो आप पॉपुलेशन ही करो, सैम्पलिंग मत करो, सेंसस वाला करो, क्योंकि उससे आपको फिर ट्रू पता लगेगा डेटा गलत है या क्या है या क्या सही है। तो अगर साइज छोटा हो तो भी सेंसस करना चाहिए, अगर पुअर क्वालिटी का डेटा आ रहा है तो भी सेंसस ही करना चाहिए। तो ये था पॉपुलेशन के बारे में। अब हम लोग बढ़ेंगे किस पे? सैंपल पे। बढ़े सैंपल पे। अब finite subset of the population selected from it, मतलब पूरा हो गया पॉपुलेशन, उसके छोटे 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 पार्ट्स जो हो गए वो सब क्या हो गए? सैंपल। मतलब सारे सैंपल को मिला दोगे तो पॉपुलेशन बन जाएगा। Finite subset of the population selected from it with the objective of, sample select करने का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? Objective of investigating its property is called a sample and the number of units is called sample size. एक सैंपल में कितने यूनिट्स है, that will be called sample size. ठीक है।
Sampling is the technique to draw conclusion about the characteristics of the population after studying only those objects of items that are included in the sample. अब पॉपुलेशन को तो कवर हम नहीं कर सकते, बहुत बड़ा है और टाइम भी उतना नहीं रहता है, उतना मनी भी नहीं है हमारे पास, मैन पावर भी नहीं है, तो हम एक छोटे से पॉपुलेशन के हिसाब से अपना रिजल्ट बना लेंगे और उसी रिजल्ट के बेसिस पे हम पॉपुलेशन के लिए लिख देंगे। तो इसके बारे में डिटेल में हम लोग स्टैट्स टू में पढ़ेंगे, seven eight nine in detail, पूरा तीनों चैप्टर इसी पे बेस्ड है ही। Objectives of sampling theory are, अब सैम्पलिंग करते क्यों हैं, what are objectives of doing sampling? To obtain the optimum results with the available resources at our disposal in terms of money and manpower by studying the sample values only. अब जितना मनी है, जितना मैन पावर है, उसके बेसिस पे अगर हम सैंपल ही, सैंपल का डेटा ही इकट्ठा कर सकते हैं, पूरा पॉपुलेशन नहीं कवर कर सकते, वही करेंगे। To obtain the best possible estimates of the population parameter. Uh, इसमें सारे टर्म्स अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब हम लोग सेमेस्टर टू में पढ़ेंगे। पॉपुलेशन पैरामीटर जैसे पॉपुलेशन का अगर एवरेज निकालना है तो उसके लिए एस्टिमेट हो गया सैंपल का एवरेज, तो पढ़ेंगे चैप्टर सिक्स में। तो सैंपल का एवरेज ही निकाल करके उसी से हमें संतुष्ट होना पड़ेगा, सेटिस्फाई होना पड़ेगा कि हाँ यही पॉपुलेशन का भी एवरेज होना चाहिए। It is not accurate and there are some errors called sampling error, जिसके बारे में हम लोग चैप्टर एट में पढ़ेंगे, alpha beta, type one, type two error. पूरा चैप्टर एट में इसके ऊपर एक सेक्शन ही अलग से है, एरर ऑफ सैम्पलिंग। सैम्पलिंग हमेशा हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं होता, तो कुछ ना कुछ एरर होगा। It is done in some prescribed manner and there are many methods to draw samples from population, but not in syllabus. Method of sampling हमारे कोर्स में नहीं है, फिर भी थोड़ा बहुत जो होगा छोटा-छोटा वो सब हम लोग करेंगे क्लास में। ठीक है बच्चे, अब आते हैं डेटा पे। डेटा पे आते हैं तो कलेक्शन डेटा क्या होता है? Collection of facts whether raw और कुक्ड। रॉ डेटा का मतलब जिसपे कोई कैलकुलेशन अभी तक नहीं किया गया है, जैसे कलेक्ट किया गया था वैसे ही आपके सामने प्रेजेंट कर दिया गया, then it will be called raw data. Cooked data मतलब जो डेटा था उसमें कुछ plus minus multiplication division sum वगैरह रूट स्क्वायर रूट ये सब कैलकुलेशन किया गया है और रिजल्ट निकाल करके दिया गया है कि skewness is this one, average is this one, standard deviation is this one. इसको बोलते हैं cooked data. Characteristic of the objects in a population और सैंपल में बी कैटेगोरिकल और न्यूमेरिकल। कैरेक्टरिस्टिक ऑफ डेटा कहलाता है कैटेगोरिकल और न्यूमेरिकल की डेटा किस टाइप का है। कैटेगरी मतलब गुड और बैड, ये कैटेगरी हो गया। लेकिन न्यूमेरिकल मतलब क्या है, आ, जैसे टू थाउजेंड सैलरी और थ्री थाउजेंड सैलरी। अगर न्यूमेरिकल वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है data then this will be called numerical categorization.
एंड uh, अगर वो क्वालिटी से मैटर करता है तो कैटेगोरिकल डेटा। कैटेगोरिकल में देखो बच्चे, कैटेगोरिकल में क्या है, जैसे जेंडर टाइप है, माल फ़ंक्शन टाइप है, बॉय और गर्ल है, एजुकेटेड और अनएजुकेटेड है, वाइट और ब्लैक है, जिनको हम नंबर से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। यस, फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन उसको बोलते हैं रॉ डेटा को। न्यूमेरिकल, एज, हाइट सबको नंबर से ही बता सकते हैं। How much age, how much height, marks, length, temperature etcetera, जिसको हम मेजर कर सके, मेजरमेंट जिसका हो सके, दैट इज कॉल्ड न्यूमेरिकल। ये हो गया डेटा के बारे में। डेटा दो टाइप के होंगे, कैटेगोरिकल और एक न्यूमेरिकल। वेरिएबल के बारे में आते हैं। Any characteristic whose value may change from one object to another in the population, they are generally called, uh, called variable and small letters से represent होते हैं। जैसे small x नहीं let कर लेते, let small x be the height of student, let small y be the marks of student. तो ये small x, y, z, w ये सब क्या हो गए, वेरिएबल हो गए। डेटा, डेटा बच्चे तीन टाइप के होंगे, यूनिवेरिएट, बाइवेरिएट, मल्टीवेरिएट। यूनिवेरिएट में सिंगल चीज का रिकॉर्ड होगा, जैसे when observation on a single variable, जैसे एज, खाली एज है, अगर हर बच्चे का खाली आपने एज रिकॉर्ड किया है तो this is, this data is called univariate. अगर आपने हर बच्चे का एज और हाइट दो दो चीज़ें कैरेक्टरिस्टिक अगर आपने रिकॉर्ड की है, मेजर की है, then it will be called bivariate data. और मल्टीवेरिएट में हाइट, एज, मार्क्स सब कुछ अगर कलेक्ट किया मोर देन टू, तो that will be called multivariate data. अब आ जाओ ब्रांचेज ऑफ स्टैटिस्टिक्स। ये सब लर्न करना है आपको, पढ़ा तो दे रहे हैं हम, समझा तो दे रहे हैं, पीडीएफ है, पीडीएफ का प्रिंट आउट करके और लर्न करना है आपको, बैठ करके समझना है। इसमें से हार्डली टू से थ्री मार्क्स का कोई एक क्वेश्चन आएगा बस, स्टडी से रिलेटेड, लेकिन पता होना चाहिए आपको। ब्रांचेज ऑफ, अब मार्क्स इसलिए इसमें ऐड कर दिया है टू टू थ्री मार्क्स, क्योंकि टू टू थ्री मार्क्स के लिए भी बच्चे को पूरा सेक्शन वन पॉइंट वन तो पढ़ना ही पड़ेगा ना, तो नॉलेज हो जाएगी उनको। अगर मार्क्स नहीं देते तो हो सकता है बच्चे ना भी पढ़ते। तो ब्रांचेज ऑफ स्टैटिस्टिक्स में है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, इसके ऊपर पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है, लास्ट में करवाएँगे हम डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, और एक है इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स। डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स मतलब आपने डेटा जो कलेक्ट किया, जो कैलकुलेशन किया, उसके बेसिस पे जो रिजल्ट आ रहा है that is called descriptive statistics. Inferential statistics में क्या होगा कि आप किसी नतीजे पे पहुँचते हो, on the basis of sample you decide some conclusion of population, that is called inferential statistics.
तो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में दो तरीके से हम लोग पढ़ेंगे, ग्राफिकल और कैलकुलेशन। ग्राफिकल में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है जैसे histogram, box plot, scatter plot. अब आपके लिए नाम अनजाना नहीं है क्योंकि हमने ये सब पहले पढ़ लिया और फिर 1.1 पढ़े, तो अब आपको एक एक चीज़ का मीनिंग क्लियर है। हिस्टोग्राम कैसे बनाया था, उससे क्या क्या निकाल सकते थे, बॉक्स प्लॉट से क्या स्टडी करते हैं, स्कैटर प्लॉट से क्या स्टडी करते हैं। कैलकुलेशन में like mean, median, mode, standard deviation, coefficient of correlation, moments etcetera, ये सब बिना कैलकुलेशन का आएगा ही नहीं, इन सब की न्यूमेरिकल वैल्यूज होती है। इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स के बारे में मैंने आपको बताया था कि on the basis of sample we decide something conclusion about the population. छोटे से सैंपल के हिसाब से पूरे बड़े पॉपुलेशन का आइडिया लगा लेते हैं, that is called inferential statistics. We use sample information to draw conclusion, make an inference of some sort about the population, that is called inferential statistics. इसी के बारे में सेवन एट नाइन में पढ़ना है। कॉन्फिडेंस इंटरवल एक टॉपिक पढ़ेंगे और हाइपोथेसिस टेस्टिंग पढ़ेंगे, ये सब आगे पढ़ना अभी नहीं, फर्स्ट सेम में नहीं है। तो देखो बच्चे, अगर हम पॉपुलेशन से सैंपल डिराइव करते हैं, this is called deductive reasoning, probability reasons. Probability आपको पता लग जाएगी अगर आप पॉपुलेशन में से सैंपल बना रहे हो, और इसको हम लोग बोलेंगे डिडक्टिव रीजनिंग। लेकिन अगर सैंपल से पॉपुलेशन की तरफ जा रहे हो, ये कहलाएगा इंडक्टिव रीजनिंग, मतलब on the basis of sample data we decide something about the population, तो इट इज इंडक्टिव रीजनिंग। समझ में आ गया? अब है scope of modern statistics. Statistics का यूज सिर्फ इको ऑनर्स में स्टैट्स पढ़ने के लिए नहीं होता है, इको ऑनर्स पास करने के लिए नहीं होता है। स्टैटिस्टिक्स हर जगह यूज़ किया जाता है, बैंकिंग, फाइनेंशियल सेक्टर, मेडिकल में भी, मेडिकल लाइन में भी जो मेडिसिन वगैरह देते हैं, आपको तो डॉक्टर मेडिसिन सीधा लिख करके दे देते हैं, लेकिन डॉक्टर के पास वो मेडिसिन आने से पहले उसका कितना कुछ स्टैटिस्टिक्स होता है सो आपको पता है। अगर आपने द वैक्सीन वॉर देखा होगा तो आपने देखा होगा कि चूहे पे करता है, मंकी पे करता है, तरह तरह के। मंकी पे इसलिए क्योंकि मंकी का ट्रेट इंसान से बहुत ज़्यादा मिलता है, तो जो मंकी पे आसानी से हो जाता है वो इंसानों के लिए भी सही होता है, इसलिए मंकी को रखा गया है। तो चूहा, मंकी ये सब भी वार्म ब्लडेड एनिमल है, जस्ट लाइक ह्यूमन बींग्स, तो उन पे एक्सपेरिमेंट किया जाता है। तो वहाँ भी डेटा को रिकॉर्ड किया जाता है कि इस टेम्परेचर पे नंबर इतना था, इस टेम्परेचर पे नंबर इतना था, एवरेज नंबर इतना था, ये था वो था, सारा डेटा कलेक्ट करके बताया जाता है। तो स्टैटिस्टिक्स वहाँ भी होता है, हर जगह होता है, मेडिकल साइंस हो कोई भी हो, हर जगह स्टैटिस्टिक्स यूज़ होगा। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में यूज़ होता है, ecology, plants and animals, specially distributed plants and animals जो हमारे फॉरेस्ट में होते हैं उन पे भी होता है, इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर फोर एंड फाइव में। मटेरियल इंजीनियरिंग में भी होता है कि भाई थिकनेस कितना रखा जाए कि टूटे ना। जो एक सिंपल सा एग्जांपल है, प्लास्टिक चेयर, आजकल सबके घर में है प्लास्टिक चेयर।
कुछ जो सस्ते से होते हैं प्लास्टिक चेयर, उस पर दो तीन बार बैठोगे, झूलोगे, उसके लेग टूट जाते हैं। कुछ बड़े स्ट्रांग प्लास्टिक चेयर होते हैं, पे आप खड़े हो जाओ भाई, दो तीन लोगों को साथ भी लेकर के खड़े हो जाओ, कुछ भी कर लो वो नहीं टूटते। दोनों में फ़र्क क्या है? तो पहला वाला जो है ना उसकी थिकनेस कम थी, कम मटेरियल लगाया, फैला करके दिखला दिया कि भाई चेयर का शेप बन गया है। कम प्लास्टिक मटेरियल में इतना बड़ा चेयर बना दिया, सस्ता दे दिया। महंगे वाले में क्या है कि मोटा थिकनेस ज़्यादा कर रखा है, क्योंकि उन्हें पता है कि इस थिकनेस पे इंसान अगर खड़ा होगा, इंसान का जैसे ज़्यादा वेट कितना होगा, अस्सी के जी, नौ, नब्बे के जी, सौ के जी, एक सौ दस, एक सौ बीस लगा लो, उससे ऊपर का इंसान थोड़ी होगा। वो खड़ा होगा अगर तो वो टूटना नहीं चाहिए, ब्रेक नहीं करना चाहिए। तो उन्होंने वहाँ पे स्टैटिस्टिक्स लगा करके चेक किया हुआ है कि मिनिमम कितना थिकनेस रखेंगे कि ये ब्रेक ना करे। तो मटेरियल इंजीनियरिंग में जैसे भी तो मैंने प्लास्टिक का दिया, ऑटोमोबाइल्स की बॉडीज़ बनती है, वो जो रॉड बनते हैं घर बनाने के लिए, घर बनाने के लिए रॉड पतले होते हैं, और ब्रिजेस वगैरह बनाने के लिए मोटे मोटे रॉड होते हैं। तो हर जगह का अपना मटेरियल इंजीनियरिंग है, वहाँ भी स्टैटिस्टिक्स यूज़ किया जाता है। उसके बाद से मार्केटिंग सर्वे एंड स्ट्रेटजीज में, मार्केटिंग में भी यूज़ किया जाता है स्टैटिस्टिक्स का। वो तो सारे एमबीए किए हुए यंगस्टर्स आपके घर पे आते ही होंगे, आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगता है, ये वो क्रीम, शैम्पू, इन सब के बारे में पूछते रहते हैं। पब्लिक हेल्थ का भी स्टैटिस्टिक्स होता है कि कितने लोग यहाँ आते हैं, कितने लोग जाते हैं, यहाँ पे एक पब्लिक का टॉयलेट खुलना चाहिए या नहीं खुलना चाहिए। डिजीज़ ट्रीटमेंट का भी, ये सब का भी ध्यान रखा जाता है कि जैसे कोरोना फैल रही है तो उसमें भी स्टैटिस्टिक्स आपको याद है, न्यूज़ पे एक ग्राफ दिखलाते थे कि मैक्सिमम जो है अप्रैल में पहुंच जाएगा, मैक्सिमम जून में पहुंच जाएगा, फिर धीरे धीरे ग्राफ गिरेगा। तो हम लोग वेट करते थे भगवान जून निकल जाए सही सलामत, उसके बाद से तो फिर कोरोना का ग्राफ गिरना है, फिर सेकेंड वेव आ गया, फिर थर्ड वेव आ गया, मतलब ऐसे ऐसे वो स्टैटिस्टिक्स दिखलाते रहते थे। वो सब कहाँ के होते थे, आईबीएम के, आईबीएम के स्टूडेंट्स होते थे। वो लोग पूरा प्रेडिक्ट करते थे कि इसका नेचर ऐसा जा रहा है तो आगे ऐसे होगा। Civil engineering, civil engineering is about building, building the building और ब्रिजेस, इन सब का बनाना क्या कहलाता है, सिविल इंजीनियरिंग। तो उसमें stress, stress effects and impacts on traffic flows, ये सब के लिए भी सिविल इंजीनियरिंग किया जाता है। ट्रैफिक फ्लोज इसलिए क्योंकि एक ब्रिज पे एक बार में कितने ट्रक और कितनी गाड़ियां जा रही हैं, उस पर कितना लोड होगा, वो कितना लोड सहने लायक, उसमें कौन सा सरिया यूज़ किया जाए, सरिया मीन्स वो आयरन रॉड, कितने थिकनेस का कंक्रीट बनाया जाए, क्या क्या उसमें मटेरियल यूज़ किया जाए ताकि वो टूटे ना, ये सब भी, इन सब में भी स्टैटिस्टिक्स यूज होता है। अब हम लोग आते हैं enumerative versus analytic studies. Enumerative का मतलब होता है mentioning a number of things one by one.
एक के बाद एक चीज़ों को अगर हम आराम आराम से मेंशन करें that is called enumerative analytic में क्या होता है? लॉजिकल रीजनिंग डिस्क्रिप्शन लॉजिकल मतलब लॉजिक के साथ हम लोग रीजन देते हैं और डिस्क्रिप्शन करते हैं। इंटरेस्ट इज़ फोकस्ड ऑन इसमें इनुमरेटिव में interest is focused on finite identifiable unchanging collection of individuals और ऑब्जेक्ट्स ऑफ द पॉपुलेशन मतलब हर हर यूनिट के बारे में अगर हम लोग आराम आराम से डेटा इकट्ठा करें that is called enumerative method मतलब डिटेल्ड मेथड और इसमें है not enumerative and carried out with the objects of improving a future product by taking action on a process of some sort जैसे recalibrating equipment amount of catalyst मतलब लॉजिकल में है कि किस तरीके से इक्विपमेंट का कैलिब्रेशन किया जाए कैटलिस्ट मतलब इसमें लॉजिक होंगे, जो उस फ़ील्ड के एक्सपर्ट बंदे होंगे, वही इसमें अपना लगा सकते हैं। तो that is called logical reasoning description समझ में आ गया दोनों में? इनुमरेटिव में दूसरा है there is a sampling frame that is listing of the individuals और ऑब्जेक्ट्स टू बी सैम्पल्ड यहाँ पर सैम्पलिंग फ्रेम तैयार किया जाएगा और सारे इंडिविजुअल और ऑब्जेक्ट्स को लिस्ट किया जाएगा। Data can be इधर अवेलेबल और कैन बी कंस्ट्रक्टेड या तो डेटा हमें दिया होगा या फिर हम बनाएँगे। इसमें क्या होता है? There is no sampling frame no sampling frame किसमें? लॉजिकल में कोई सैम्पलिंग फ्रेम नहीं होता। लिस्टिंग द इंडिविजुअल और object of interest but can talk with expertise जो एक्सपर्ट बंदे हैं उनके साथ बात करके हम लोग काम कर सकते हैं। कोई डेटा की ज़रूरत नहीं होती। जैसे किसी इंस्ट्रूमेंट को रिकैलिब्रेट करना है कि भाई इसका मेज़रमेंट गलत आ रहा है, मुझे इसको सही से फिर से कैलिब्रेट मतलब जगह जगह पे एक के जी दो के जी ये सब मार्क करना है, वन सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर। तो एक्सपर्ट लोगों से बातचीत करके ही काम चल जाएगा बार बार हमें सैम्पलिंग करने की ज़रूरत नहीं है। We take data only on existing process one that may differ in important respect from the future process. We use statistical inferential here. मतलब स्टैट सैंपल के बेसिस पे पॉपुलेशन का आइडिया हम लोग लगाते हैं किसमें? लॉजिकल में। इसमें नहीं करते इनुमरेटिव में नहीं करते इनुमरेटिव में तो सबको स्टडी करते हैं। अब आते हैं हम लोग टाइप्स ऑफ़ सैम्पलिंग पे। टाइप्स ऑफ़ सैम्पलिंग पे। अब सैंपल के बारे में तो जान लिए हम लोग, अब टाइप्स ऑफ़ सैम्पलिंग का टेक्निक हमें सीखना है कि कितने टाइप के सैंपल होते हैं और सैम्पलिंग हम लोग करेंगे कैसे, ये सब रह गया है। तो सबसे पहले तो बच्चे टाइप्स ऑफ़ सैंपल में एक होता है पर्पसिव और सब्जेक्टिव और जजमेंट सैम्पलिंग, दूसरा होता है प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, तीसरा होता है मिक्स्ड सैम्पलिंग। ये क्या है? पर्पसिव और सब्जेक्टिव और judgement sampling. A desired number of sample units is selected purposely depending upon the object of the inquiry so that only the important items representing the true characteristic of the population are included in the sample. जैसे drama society, music competition, dance competition. अगर डांस कंपटीशन हो रहा है तो उसमें सिर्फ डांसर को ही मौका दिया जाएगा, उन्हीं को चूज किया जाएगा, फालतू लोगों को लेने की क्या जरूरत है, जो डांस जानते हैं उन्हीं को लिया जाएगा। तो पर्पस के थ्रू हम लोग सैंपल यूनिट्स को सेलेक्ट करते हैं। Probability sampling, each unit in is the universe has some definite probability of being selected in the sample. Her element का अपना एक प्रोबेबिलिटी होगा सेलेक्ट होने का। Each has equal chance, varying probability, propose कुछ भी हो सकता है, सबका इक्वल चांस हो सकता है या वेरिंग प्रोबेबिलिटी हो सकता है या प्रोपोर्शनल प्रोबेबिलिटी हो सकता है, double triple like this way. जैसे एक का, जैसे एक ट्रेन में बंदे चढ़ते हैं तो ज़्यादातर लोगों का क्या होता है कि हम बीच के कोच में चढ़े, ना इंजन के बगल वाले में ना लास्ट वाले में, तो बीच में चढ़ने वाले का प्रोबेबिलिटी क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो वहाँ जो है प्रोपोर्शनल प्रोबेबिलिटी होता है second number, third number coach इन सब में कराने का। वेरिंग प्रोबेबिलिटी सबकी अलग अलग प्रोबेबिलिटी होती है और जब सबकी इक्वल प्रोबेबिलिटी हो तो कहेंगे ईच हैज इक्वल चांस। तो प्रोबेबिलिटी में ये मैटर नहीं करता कि किस टाइप का है, बस हर एलिमेंट का अपना चूज होने का प्रोबेबिलिटी होगा। Partly according to some probability laws और partly according to a fixed sampling rule. मतलब uh, कुछ तो प्रोबेबिलिटी के थ्रू भी आएंगे और कुछ अपना सिंपल रूल के थ्रू भी आएंगे। सिंपल रैंडम सैम्पलिंग या स्ट्रेटिफाइड, ये सब अभी पढ़ना है, यही सब पढ़ेंगे, ये मिक्स्ड सैम्पलिंग में आते हैं। तो अब मिक्स्ड सैम्पलिंग में कौन कौन से टेक्निक हमें पढ़ने हैं? पहला है simple random sampling. Mixed sampling पढ़ते हैं हम लोग फर्स्ट सेम में, और ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो आपको प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग पे मिलेंगे चैप्टर फाइव में। ठीक है, चैप्टर फाइव में सैम्पलिंग जो मिलेगा प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग होगा। सिंपल रैंडम सैम्पलिंग पढ़ना है, स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग पढ़ना है, सिस्टमेटिक सैम्पलिंग है, मल्टी स्टेज सैम्पलिंग है, क्वाजाई रैंडम सैम्पलिंग है, एरिया सैम्पलिंग है, सिंपल क्लस्टर है, मल्टी स्टेज क्लस्टर सैम्पलिंग है, कोटा सैम्पलिंग है। जिसमें से पढ़ेंगे हम लोग quota sampling, simple cluster sampling, फिर पढ़ेंगे multi stage sampling, systematic sampling, stratified और simple random. Quasi random sampling नहीं पढ़ना। Area sampling, area sampling generally zoo वगैरह में होता है, <clears throat> फॉरेस्ट रिजर्व में होता है कि एक किलोमीटर के एरिया में कितने लायन पाए गए, ये सब एरिया सैम्पलिंग वहाँ पर होता है। सिंपल क्लस्टर सैम्पलिंग करेंगे और कोटा सैम्पलिंग करेंगे। मल्टी स्टेज भी पढ़ना ही है।
सबसे पहले random sample simple. It is a technique in which a sample is so drawn that each and every unit in the population has an equal and independent chance of being included in the sample. Her element एक जैसा है, किसी को भी चुन लो, सब बराबर है। खास ध्यान नहीं रखना कि हम किसको चूज कर रहे हैं, all are equal. S R S W O R इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं। ये एस का मतलब होता है simple random sampling without replacement, W O मतलब विदाउट, और सिर्फ डब्ल्यू ए ओ नहीं है तो विथ रिप्लेसमेंट, मतलब उसको निकाला फिर उसको डाल दिया, फिर उसको निकाला फिर उसको डाल दिया। मतलब पहले वाले का विथ रिप्लेसमेंट का एक एग्जाम्पल ले लो। दस कैंडिडेट हैं, उसमें से पहला चूज किया वो प्रेसिडेंट बन गया, फिर से उसका स्लिप डाल दिया, वाइस प्रेसिडेंट भी वही बन गया, फाइनेंस मिनिस्टर भी वही बन गया, प्राइम मिनिस्टर भी वही बन गया, सब कुछ एक ही इंसान बनता चला जा रहा है विथ रिप्लेसमेंट में। विदाउट रिप्लेसमेंट में जो प्रेसिडेंट बन गया उसकी पर्ची अलग, जो प्राइम मिनिस्टर बन गया उसकी पर्ची अलग, जो फाइनेंस मिनिस्टर बन गया उनकी पर्ची अलग। तो ये दोनों में अंतर है, किसमें, विथ रिप्लेसमेंट और विदाउट रिप्लेसमेंट में। वी यूज लॉटरी मेथड और use of table of random numbers, ये आपको नहीं पढ़ना है, नहीं तो टेबल ऑफ रैंडम नंबर्स दिए जाते हैं, उसमें से आपको सैम्पलिंग करना होता है, आपको नहीं पढ़ना है। लॉटरी मेथड मतलब चिट बना करके डाल दिया, किसी का भी निकाल दिया, all are equal. Stratified random sampling, stratified का मतलब होता है अलग अलग स्टेज पे डिवाइड करना। लाइक like, अगर हम इनकम स्टडी करने जा रहे हैं, poor people, middle class people और हाई क्लास पीपल, तीन स्ट्रेटम में हम लोग डिवाइड करेंगे पूरे सोसाइटी को। तो अगर थर्टी मेंबर लेना है तो दस पुअर में से लेंगे, दस मिडिल में से लेंगे और दस हाई क्लास में से लेंगे, तब जाकर के ट्रू रिफ्लेक्शन होगा सोसाइटी का। तो stratification means division into layers और groups. Stratify the given population into a number of subgroups or subpopulation known as strata. उनको स्ट्रेटा बोलते हैं। The units within each stratum are as homogeneous as possible, मतलब एक स्ट्रेटम में होमोजीनियस रखने की कोशिश करते हैं। अब पुअर पीपल में जरूरी नहीं कि सारे पुअर पीपल का एक ही इनकम लेवल हो, किसी का सौ दो सौ ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन होमोजीनियस टाइप का रखेंगे, एक ही डिज़ाइन का, एक ही टाइप का लाइफस्टाइल है, प्रॉपर घर नहीं है, प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इन्हीं सबको पुअर के क्राइटेरिया में रखा जाएगा। The differences between various strata are as marked as possible. The stratum means differ as widely as possible. अब दो अलग-अलग ग्रुप में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस होने चाहिए, जैसे पुअर और मिडिल के बीच में ज़्यादा डिफरेंस होना चाहिए, ये नहीं कि लोग कंफ्यूज होकर के डेटा को सोचे कि किसमें डालें, पुअर में डालें या मिडिल में डालें। इतना गैप होना चाहिए कि आप ईजिली आइडेंटिफाई कर पाओ whether the data is data has to belong to middle और पुअर। गैप होना चाहिए हर क्लास के बीच में। Various strata are non overlapping, मतलब उनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल एक दूसरे से डिसजॉइंट होने चाहिए। This means each and every unit in the population belongs to one and only one stratum, यानी पॉपुलेशन का अगर कोई एक्स चूज करके लाओगे तो किसी एक ही स्ट्रेटम में जाएगा, तीनों में बिलोंग नहीं करेगा।
तो स्ट्रेटिफाइड में ये ध्यान रखा जाता है कि अगर क्लासेस और ग्रुप्स आप डिवाइड करो तो बिल्कुल अलग अलग ग्रुप्स होने चाहिए, उनमें कॉमन कुछ भी नहीं होना चाहिए। फिर है systematic sampling. Only the first sample unit is selected at random. पहला बस हम रैंडमली चूज कर लेते हैं, उसके बाद से तो फिर पैटर्न लगने लगता है कि हर टेंथ एलिमेंट को चूज करना है या हर ट्वेंटी एलिमेंट को चूज करना है, इसके बाद से जो नंबर पे आ रहा है उनको चूज करो। इस टाइप का जो अरेंजमेंट होता है उसको हम लोग कहते हैं सिस्टमेटिक सैम्पलिंग। फर्स्ट यूनिट तो रैंडमली सेलेक्ट कर लेते हैं and the remaining units are automatically selected in a definite sequence at equal spacing from one another. मैंने कहा ना हर दस हर टेंथ पोजीशन पे या हर ट्वेंटी पोजीशन पे ऐसा पोजीशन का डिसाइड कर लेते हैं, जो जो आता चला जाता है उन सबको सैंपल में लेते चले जाते हैं। It is used when the complete and up to date list of sampling units that is frame as available and units are arranged in some systematic order, alphabetical, chronological, geographical. Data जो है वो अरेंज होना चाहिए किसी एक ऑर्डर में, जैसे alphabetical A B C D, तो कुछ ए से भी ले लिया, कुछ बी से भी ले लिया, कुछ सी से भी ले लिया, लाइक दिस वे। क्रोनोलॉजिकल मतलब अकॉर्डिंग टू टाइम, मतलब कुछ जनवरी से ले लिया, कुछ फरवरी से ले लिया, इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरह को क्रोनोलॉजिकल डेटा बोलते हैं। जियोग्राफिकल जो एरिया के हिसाब से होता है, कुछ डेजर्ट लेस से ले लिया, कुछ माउंटेन से ले लिया, कुछ प्लेन से ले लिया, like this way. Telephone directory and list of voters, ये सब किसमें आते हैं? सिस्टमेटिक सैम्पलिंग में आते हैं। Cluster sampling, total population is divided into blocks और groups depending on problems under study into cluster and a simple random sample of these clusters is drawn. मतलब पूरे पॉपुलेशन को आप अलग अलग ग्रुप में डिवाइड कर दोगे। We then observe, measure, interview each and every unit in this selected cluster. अब जैसे स्कूल है, स्कूल के एक, एक सेक्शन में पचास बच्चे हैं, इसमें से पांच बच्चे सिंगर हैं, पांच बच्चे डांसर हैं, पांच बच्चे क्रिकेटर हैं, पांच बच्चे, मतलब अलग अलग क्लस्टर बना लिया। अब मुझे एक सिंगर चाहिए तो इसी क्लस्टर से चूज करेंगे, एक क्रिकेटर चाहिए तो इसी से चूज करेंगे, लाइक दिस वे सबसे एक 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 चूज करेंगे। ये कहलाता है cluster sampling. Multi stage sampling में क्या है बच्चे, लेयर बाय लेयर। अब जैसे मुझे अगर आ, कुछ बच्चों को चूज करना है, कुछ ऑटो एक्सपो करवाना है दिल्ली में, तो दिल्ली के बच्चे काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं, बोलने में भी अच्छे होते हैं, प्रेजेंटेशन उनका काफ़ी यंग ब्लड है तो एनर्जेटिक भी होंगे। मुझे चूज़ करना है तो सबसे पहले लेवल पे तो दिल्ली में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो कोई एक यूनिवर्सिटी चूज़ करेंगे। आईपी है, जेएनयू है, दिल्ली है, बहुत सारे हैं। तो मैंने पहले लेवल पे यूनिवर्सिटी चूज़ किया दिल्ली, दिल्ली यूनिवर्सिटी।
उसके अंदर में चूज़ किया कॉलेज सेकेंड लेवल पे। कॉलेज में से फिर स्ट्रीम चूज़ किया, मुझे एक ऑनर्स के बच्चे चाहिए। उसमें से फिर चूज़ किया, मुझे सेमेस्टर वन के बच्चे चाहिए। उसमें से फिर बच्चे चूज़ किया तो ये चार पाँच लेवल का हो गया। इसको बोलते हैं मल्टी स्टेज सैम्पलिंग। क्या बोलते हैं इसको? मल्टी स्टेज सैम्पलिंग। जैसे state, city, college, stream, student. Quota sampling. Quota sampling क्या होता है? जैसे मेल और फीमेल में से कुछ ओबीसी में, कुछ एससी से, कुछ जनरल से, इस तरीके से जब चुनते हैं तो उसको कहते हैं कोटा सैम्पलिंग, जिसमें हर एक स्पेशल क्लास के लिए कुछ सीट्स रिजर्व होते हैं कि ये डेटा इसी क्लास से बिलोंग करना चाहिए। Special form of stratified sampling उसी का स्पेशल फॉर्म है। Sample size is fixed in advance, पहले से ही पता है कि 10 परसेंट ओ से आने हैं, 20 परसेंट एस सी से आने हैं, 30 परसेंट एस टी से आने हैं, 50 परसेंट जनरल से आने हैं, like this way. Then examine from the stratum arranged in the investigator. Sample size are fixed in income groups, sex, occupation, political और रिलीजियस एफिलिएशंस एटसेट्रा। जैसे रिलीजियस पार्टी में भी लेते हैं तो हर कास्ट से बंदों को लेना होता है ना, ताकि वो अपने लोगों को इन्फ्लुएंस कर सके। तो ये सब छोटी छोटी बातें हैं। तो ये कहलाता है हमारा कोटा सैम्पलिंग। इसके बाद से तो बच्चे बस हो गया फ़र्स्ट चैप्टर में। अब एक क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं, इसका जवाब आपको देना है। जब आपने पढ़ा है तो रेडी हो जाएँ, एक क्वेश्चन देने जा रहे हैं जो कि आया हुआ है पेपर में। In D U we took a, ये पीडीएफ से हमने कवर कर लिया है। We took a sample of hundred students. कितने स्टूडेंट्स का सैंपल लिया? हंड्रेड स्टूडेंट्स का। Sixty are smokers. A sixty percent of, ये स्टेटमेंट ए है, sixty percent of the sample units, sixty percent of the sample units are smokers. B sixty percent of D U are smokers. आपको बताना है डिस्क्रिप्टिव स्टेटमेंट कौन सा है, डिस्क्रिप्टिव स्टेटमेंट कौन सी है, इन्फरेंशियल स्टेटमेंट कौन सी है। तो देखो जरा, डिस्क्रिप्टिव स्टेटमेंट कौन सी है और इन्फरेंशियल स्टेटमेंट कौन सी है। कुछ आइडिया बच्चे?
यस, ए है और बी है हमारा इन्फ्रेंशियल। डिस्क्रिप्टिव मतलब जो सैंपल का डेटा है उसके हिसाब से सैंपल में ही कंक्लूजन निकाला गया है। तो सैंपल में हमने सौ बच्चे लिए थे, उसमें से सिक्सटी स्मोकर आए, तो भाई सही बात है, सैंपल के हिसाब से sixty percent of sample units are smokers, तो ये हो गया डिस्क्रिप्टिव, वो सैंपल को हमने डिस्क्राइब किया। इन्फ्रेंशियल मतलब we are coming to a conclusion about the whole population. अब पूरे डीयू के बारे में कैसे आइडिया लगा लें, लेकिन लिख रहे हैं तो ये इन्फ्रेंशियल स्टेटमेंट कहलाएगा, sixty percent of DU are smokers. ठीक है, तो on the basis of sample whatever conclusion we make that is called inferential. तो ये एक क्वेश्चन था दो, यस, तो आप लिखोगे ना इसमें सिर्फ नहीं, इसमें सिर्फ यही पूछा था, ऑब्जेक्टिव टाइप का था कि which is descriptive and which is inferential statement. तो आप एक्सप्लेन कर सकते हो, मैंने जो बोला लैंग्वेज वही लिख देना है। Since in a statement we are getting information only about the sample data, uh, only about the sample, uh, result from the sample data, so it is called descriptive statement. And in B we are getting some conclusion or we are making some judgment about the population which we don't know on the basis of sample, so this is called inferential statement. ठीक है, तो इसको आप पूरा पढ़ लो। और अभी इस टॉपिक को भी एक ही दो साल पहले लगाया है इस कोर्स में, तो क्या आएगा क्वेश्चन कुछ आइडिया नहीं है, इसलिए हम लोग पूरा पढ़ा दिए हैं, आप पूरा पढ़ो, अगर ज़रूरत पड़े तो बुक को भी रीड कर जाओ और काफ़ी मतलब दो तीन बार कर लो कि मान लो अगर ये क्वेश्चन अचानक से आ जाए तो बच्चे नहीं डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे डिस्क्रिप्टिव क्या इन्फ्रेंशियल क्या, लेकिन मैंने पढ़ाया हुआ है नोट्स में डिस्क्रिप्टिव और इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स, तो इसलिए पता होना चाहिए सबको और आप पढ़ करके अपना तैयार कर लो। तो यही था पूरा चैप्टर वन में। अब आपको चैप्टर वन में असाइनमेंट और पीपी मिलेगा। तो that's all for chapter one and see you in the next class. Till then bye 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 bye.